Welcome back everyone. UP Special के 25 क्वेश्चन अपने कंप्लीट हो गए थे, उसी के आगे से कंटिन्यू करते हैं। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर 26 पर। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत परिषद का गठन 1959 में, उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विकास अधिकरण 1983 में। देखिए सही है दो, दोनों के दोनों, ये सी है इसका आंसर। तो उपरोक्त दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत परिषद का गठन 1959 में हुआ था। उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा प्राधिकरण का गठन 1983 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 27, उत्तर प्रदेश राज्य में एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र की स्थापना कहाँ की गई? उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे की बात है ये, ये की गई थी नरोरा में। अब वो कहाँ पर है? नरोरा, बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश राज्य में एकमात्र परमाणु विद्युत केंद्र की स्थापना नरोरा, बुलंदशहर, उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे। नंबर 28 है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक विद्युत उत्पादन कहाँ से होता है? सौर ऊर्जा से, परमाणु ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, जल विद्युत। देखिए सबसे ज़्यादा होता है तापीय ऊर्जा से, ठीक है, तापीय विद्युत, तो बी है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश में कुल विद्युत उत्पादन का अगर हम क्रम देखें तो सबसे ज़्यादा तापीय ऊर्जा है या तापीय विद्युत, उसके बाद जल विद्युत, उसके बाद परमाणु ऊर्जा, फिर चौथे पर आता है सौर ऊर्जा। इस प्रश्न को ऐसा ही पूछा जा सकता था, ये थोड़ा और टफ हो जाता, ठीक है, चार में से एक विकल्प चुनने की तुलना में। क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उत्तर प्रदेश में राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना 1974 में हुई थी। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक कोयला सहारनपुर से प्राप्त किया जाता है। देखिए उत्तर प्रदेश में राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना 1974 में हुई थी, ये बात ठीक है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक कोयला जो है वो सहारनपुर से प्राप्त नहीं किया था, तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला ही सही है। सोनभद्र से प्राप्त किया जाता है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक कोयला सोनभद्र से प्राप्त किया जाता है। एक प्रश्न ये है, खनिज संसाधन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश राज्य कौन सी श्रेणी में आता है? उच्च श्रेणी मतलब बहुत ज़्यादा खनिज संपदा है यहाँ पर, मध्यम श्रेणी ठीक ठाक खनिज संपदा है यहाँ पर, निम्न मध्यम श्रेणी या निम्न श्रेणी। देखिए उच्च श्रेणी में तो है नहीं ये, और छत्तीसगढ़ झारखंड हो गए, ये मध्यम श्रेणी में भी नहीं है, निम्न श्रेणी से थोड़ा सा ऊपर है, निम्न मध्यम श्रेणी, बी है इसका आंसर। तो खनिज संसाधन की दृष्टि से यूपी जो है वो निम्न मध्यम श्रेणी में आता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, उत्तर प्रदेश में तांबा कहाँ से प्राप्त किया जाता है? उत्तर प्रदेश में तांबा प्राप्त किया जाता है ललितपुर से, बी है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश में तांबा प्राप्त होता है सोनराई क्षेत्र, जो कि है Lalitpur UP. Question number thirty two है, निम्नलिखित में से कोई एक स्टेटमेंट गलत है। राष्ट्रीय राजमार्गों की दृष्टि से उत्तर प्रदेश देश का प्रथम स्थान है। उत्तर प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है। उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा जो राजमार्ग है वो है नेशनल हाईवे नंबर टू, और विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म जो है वो गोरखपुर में है, यूपी में। और उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना हुई थी 1972 में। कोई एक इसमें से गलत है तो वो हाल ही के कुछ वर्षों की वजह से गलत हुआ है, वो है ऑप्शन नंबर सी, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है कर्नाटक के हुबली में। ठीक है, अभी तक तो यही था उत्तर प्रदेश का गोरखपुर, लेकिन अब ये दूसरे स्थान पर हो गया, यही आंसर है इसका। बाकी सारे सही हैं। उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की स्थापना 1972 में। उत्तर प्रदेश का सबसे लंबा राजमार्ग नेशनल हाईवे नंबर टू ही है, और उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई में देश में प्रथम स्थान पर है। तो वर्तमान में विश्व का जो सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है, रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म, वो है हुबली जंक्शन, और 1400 मीटर है। फीट में देखें तो 4600 फीट। और गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन ये जो है वो दूसरे स्थान पर है, एक हज़ार तीन सौ छियासठ दशमलव तीन तीन मीटर की लंबाई के साथ। ठीक है, दूसरा विश्व में। Question number thirty three, Uttar Pradesh का जनघनत्व कितना है? Population of density. Uttar Pradesh राज्य का कुल जनघनत्व है, ये आंकड़े वही रहेंगे जनगणना 2011 के अनुसार। बताइए क्या, छः सौ उनतीस, आठ सौ उनतीस, आठ सौ उनतालीस, सात सौ उनतीस। आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, सी है इसका आंसर। तो उत्तर प्रदेश का जनघनत्व है आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, और 2001 से 2011 के दौरान अगर जनघनत्व में वृद्धि देखें, जनघनत्व या जनसंख्या घनत्व या पॉपुलेशन ऑफ डेंसिटी एक ही बात है, कितनी वृद्धि हुई? एक सौ उनतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर की, यानी आठ सौ उनतीस में से एक सौ उनतालीस को यदि हम घटा दें तो 2001 की जनगणना में उत्तर प्रदेश का जनघनत्व जितना था वो आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला है? देखिए वैसे तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो जिला 2011 की जनगणना के अनुसार गाजियाबाद है, लेकिन गाजियाबाद तो ऑप्शन में है ही नहीं। ठीक है, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा वाराणसी, बी है इसका आंसर।
तो सर्वाधिक जनघनत्व वाले जिले अगर देखें तो उत्तर प्रदेश के सबसे ज़्यादा गाजियाबाद है। गाजियाबाद अगर ऑप्शन में नहीं है तो वाराणसी और तीसरे स्थान पर लखनऊ। न्यूनतम जनघनत्व वाले जिले कौन से हैं उत्तर प्रदेश के? ललितपुर और सोनभद्र और उसके बाद हमीरपुर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पर आ जाइए। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। कितनी है यूपी की जनसंख्या? भारत की जनसंख्या का प्रतिशत 2011 के अनुसार सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत, बी है इसका आंसर। तो जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी? उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस। और देश की कुल जनसंख्या का ये जो संख्या है वो है सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत। उत्तर प्रदेश राज्य की कुल जनसंख्या में पुरुषों का प्रतिशत कितना है? बावन दशमलव दो दो नौ प्रतिशत। और उत्तर प्रदेश राज्य की जनसंख्या में महिलाओं का प्रतिशत कितना है? सैंतालीस दशमलव सात एक प्रतिशत। उत्तर प्रदेश राज्य की जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत है सतहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत। और उत्तर प्रदेश राज्य की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है बाईस दशमलव दो सात प्रतिशत। नई जनगणना तो हो ही नहीं है, वरना ये सारे आंकड़े जो हैं वो बदल गए हैं अभी तक। चलिए, तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला पूछ लेते हो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार प्रयागराज है। प्रयागराज ऑप्शन में ना दे तो दूसरे स्थान पर मुरादाबाद और तीसरा कौन सा है? गाजियाबाद। अब सर्वाधिक हो गए तो न्यूनतम भी होंगे। न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले, सबसे कम जनसंख्या महोबा में रहती है। महोबा ऑप्शन में नहीं होगा तो चित्रकूट, चित्रकूट नहीं होगा तो हमीरपुर। मेनली क्वेश्चन पहले को तो छोड़ देते हैं, दूसरे तीसरे से ही बनता है अधिकतर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश का औसत लिंगानुपात कितना है, यानी सेक्स रेशियो? उत्तर प्रदेश का औसत लिंगानुपात है 912 और भारत का पूछ ले तो 2011 की जनगणना के अनुसार तो उसका आंसर है 943। देखिए लिंगानुपात यानी सेक्स रेशियो, उत्तर प्रदेश का औसत लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है? 912 है। भारत का पूछ ले तो 943 है। और 2001 से 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश के लिंगानुपात में जो वृद्धि हुई वो हुई चौदह अंक की, यानी 912 में से 14 को घटा दीजिए तो 2001 की जनगणना का औसत लिंगानुपात आ जाएगा यूपी का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है? उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है, निम्नलिखित में से पूछ रहा है ये।
आजमगढ़, ठीक है, आजमगढ़ उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है और गौतम बुद्ध नगर न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है। इनमें से है ये। वैसे अगर ओवरऑल पूछ ले तो वो तो जौनपुर है। तो उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है जौनपुर, 1024 महिलाएँ हैं 1000 पुरुषों पर। उसके बाद आजमगढ़ है, 1019 महिलाएँ हैं 1000 पुरुषों पर। उसके बाद देवरिया है, 1017 महिलाएँ हैं 1000 पुरुषों पर। न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है उत्तर प्रदेश का गौतम बुद्ध नगर, मात्र आठ सौ इक्यावन महिलाएँ हैं एक हज़ार पुरुषों पर। दूसरे स्थान पर दो जिले एक साथ आते हैं, हमीरपुर बागपत, छः सौ इकसठ महिलाएँ हैं एक हज़ार पुरुषों पर। कानपुर नगर, बांदा और मथुरा तीनों के तीनों जिले तीसरे स्थान पर हैं, मात्र छः आठ सौ तिरसठ महिलाएँ हैं एक हज़ार पुरुषों पर। नंबर थर्टी एट, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में शिशु लिंगानुपात है। शिशु लिंगानुपात अगर पूछेगा तो उसका आंसर अलग होगा क्योंकि वो जीरो से छः तक होता है। नौ सौ तैंतालीस तो भारत का औसत है, औसत लिंगानुपात है। नौ सौ बारह उत्तर प्रदेश का औसत लिंगानुपात है। ये पूछ रहा है उत्तर प्रदेश का शिशु लिंगानुपात जीरो टू सिक्स, वो है नौ सौ छः और ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उन दोनों से, इसको पूछने की संभावना ज़्यादा रहती है। नौ सौ छः है, नौ सौ छः है, नौ सौ दो है, देखिए नौ सौ दो है, सॉरी, ठीक है, सी है इसका आंसर। तो औसत लिंगानुपात यूपी का हो गया 912, भारत का औसत लिंगानुपात 943 और जीरो टू सिक्स हो गया शिशु लिंगानुपात 902, ठीक है, 902 ऑप्शन नंबर सी। तो उत्तर प्रदेश का शिशु लिंगानुपात जीरो टू सिक्स आयु वर्ग में 902 है। 2001 में शिशु लिंगानुपात अगर पूछे तो कितना था, 916 था, यानी कम हो गया 2011 में। राज्य में सर्वाधिक और सबसे कम शिशु लिंगानुपात पूछ ले जीरो टू सिक्स तो सर्वाधिक है बलरामपुर में और सबसे कम पूछ ले तो बागपत जिला। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक और न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाले जिलों की पहचान कीजिए। उत्तर प्रदेश में जो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि हुई है वो हुई है गौतम बुद्ध नगर में और सबसे कम जनसंख्या वृद्धि हुई है वो हुई है कानपुर नगर में। ए है इसका आंसर। देखिए जनसंख्या वृद्धि 2001 से 2011 के दौरान जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है, बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत। याद रखिएगा इसको। सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जो जिला है वो है गौतम बुद्ध नगर, उसके बाद है गाजियाबाद और तीसरे पर श्रावस्ती। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाले जिले कानपुर नगर, दूसरे पर हमीरपुर, तीसरा है बागपत।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत कितना है? कितना है? यानी एससी आबादी। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत कितना है? इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी, बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत। तो उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत है बीस दशमलव छः नौ प्रतिशत। भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति की संख्या वाला राज्य कौन सा है? यही है उत्तर प्रदेश, बी है इसका आंसर। तो देश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति की संख्या वाला जो राज्य है वो है उत्तर प्रदेश, सोलह दशमलव छः प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? वो है सीतापुर। और न्यूनतम पूछ ले तो बागपत। तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला सीतापुर है और उत्तर प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला बागपत है। अब ये तो हो गई अनुसूचित जाति। अगर पूछ ले अनुसूचित जनजाति, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति यानी एसटी आबादी जनसंख्या में जो रहती है वो रहती है कहाँ पर? वो रहती है सोनभद्र में, और सबसे कम रहती है बागपत में, उसी में जहाँ पर अनुसूचित जाति की आबादी सबसे कम है, वहीं जनजाति की आबादी सबसे कम है। तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला है उत्तर प्रदेश का सोनभद्र, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति वाला जिला है उत्तर प्रदेश का बागपत। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित अनुसूचित जनजाति का जो प्रतिशत है वो बहुत कम है, ज़ीरो पॉइंट छः प्रतिशत। और उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजाति से रहित जिले भी हैं, वो अयोध्या है और जालौन है। Question number forty four, Uttar Pradesh में सर्वाधिक और सबसे कम लिंगानुपात वाले धार्मिक समुदायों को पहचानिए। सबसे ज़्यादा जो धार्मिक समुदाय में सेक्स रेशियो है वो है किसमें है वो? वो है ईसाई धर्म में। और सबसे कम यानी सबसे खराब जो सेक्स रेशियो है, लिंगानुपात है, वो है सिख धर्म का। तो बी है इसका आंसर।
तो उत्तर प्रदेश में धर्म आधारित जनगणना की बात करें 2011 के अनुसार धार्मिक जनसंख्या अगर घटते क्रम में लिखें तो सर्वाधिक रहते हैं यूपी में हिंदू, उसके बाद रहती है मुस्लिम आबादी, फिर सिख लोग, फिर ईसाई धर्म के लोग, जैन धर्म के लोग, सबसे कम में बौद्ध धर्म के लोग। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अल्पसंख्यक यानी माइनॉरिटीज़ का जो परसेंट है वो कितना है? बीस दशमलव तीन शून्य प्रतिशत। ठीक है, अल्पसंख्यक यानी संख्या में कम, ये सारे अल्पसंख्यक हैं, ठीक है, इसको छोड़कर। सर्वाधिक एवं सबसे कम लिंगानुपात वाले धार्मिक समुदाय, सर्वाधिक लिंगानुपात है ईसाई धर्म का, 950 महिलाएँ हैं 1000 पुरुषों पर, और सिख धर्म का सबसे कम लिंगानुपात है आठ सौ पचासी महिलाएँ हैं 1000 पुरुषों पर। क्वेश्चन नंबर 45 है, उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अल्पसंख्यक समुदाय का प्रतिशत कितना है? सत्रह दशमलव छः शून्य प्रतिशत, तेईस दशमलव दो दो प्रतिशत, बीस दशमलव तीन शून्य प्रतिशत, उन्नीस दशमलव छः शून्य प्रतिशत। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बीस दशमलव तीन शून्य प्रतिशत। देखिए, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अल्पसंख्यक समुदाय यानी माइनॉरिटी कम्युनिटी, माइनॉरिटी कम्युनिटी का जो प्रतिशत है वो है बीस दशमलव तीन शून्य प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की महिला साक्षरता दर कितनी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सत्तावन दशमलव एक आठ प्रतिशत यह है उत्तर प्रदेश की महिला साक्षरता। सड़सठ दशमलव सात शून्य प्रतिशत यह है उत्तर प्रदेश की पुरुष साक्षरता, ठीक है। और सतहत्तर दशमलव दो आठ प्रतिशत यह है उत्तर प्रदेश की कुल साक्षरता दर 2011 की जनगणना के अनुसार। तो जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की जो कुल साक्षरता दर है वो है सड़सठ दशमलव सात शून्य प्रतिशत। उत्तर प्रदेश की पुरुष साक्षरता है सतहत्तर दशमलव दो आठ प्रतिशत। उत्तर प्रदेश की महिला साक्षरता है सत्तावन दशमलव एक आठ प्रतिशत। ऊपर उल्टा बोल दिया था क्या? हम्म देखिए, जो सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है वो उत्तर प्रदेश की कुल साक्षरता है, बाकी पुरुष साक्षरता ये है यूपी की, ठीक है। ये पुरुष साक्षरता है, ये नहीं है, ये तो कुल साक्षरता है। ये महिला साक्षरता है, ये पुरुष साक्षरता है और ये कुल साक्षरता है, और डी वाली कुछ भी नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पर आ जाइए। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के पुरुष एवं महिला साक्षरता दर में कितना अंतर है?
तो अगर हम इसको इससे घटा दें, उत्तर प्रदेश की पुरुष साक्षरता है ये सतहत्तर दशमलव दो आठ प्रतिशत और महिला साक्षरता सत्तावन दशमलव एक आठ प्रतिशत, तो कुछ बीस दशमलव एक शून्य प्रतिशत आएगा इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के पुरुष एवं महिला साक्षरता दर में अंतर कितना? बीस दशमलव एक शून्य प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट पर आ जाइए। नंबर में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला है? गौतम बुद्ध नगर है, लेकिन ऑप्शन में नहीं है। उसके बाद कानपुर नगर है दूसरे स्थान पर, ठीक है, और तीसरे पर जो होगा वही इसका आंसर होगा, वो है औरैया, ऑप्शन नंबर डी। और बलरामपुर में सबसे कम साक्षरता दर है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर वाला उत्तर प्रदेश का जिला है गौतम बुद्ध नगर, दूसरे पर है कानपुर नगर और तीसरे पर है औरैया। अब देखिए ये दोनों ऑप्शन में नहीं थे इसलिए ये आंसर हुआ। सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला उत्तर प्रदेश का श्रावस्ती है, ठीक है, श्रावस्ती है, बलरामपुर नहीं है, श्रावस्ती। श्रावस्ती से भी कम साक्षरता दर बहराइच में, सबसे कम साक्षरता मतलब उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, सबसे कम तो श्रावस्ती में, उससे थोड़ी सी ज़्यादा बहराइच में, उससे थोड़ी सी ज़्यादा बलरामपुर में, ठीक है। पुरुष का भी यही क्रम है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है? उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य में से कौन सा? गरबा गुजरात का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, कथकली केरल का है और कथक जो है वो है उत्तर प्रदेश का। तो यह है शास्त्रीय नृत्य। कथक हो गया उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य। कुचिपुड़ी केरल का है, कथकली केरल का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, गरबा है गुजरात का। कथक के लिए प्रसिद्ध घराने भी याद रखिएगा, लखनऊ घराना और वाराणसी घराना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी और अंतिम प्रश्न है ये, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकनाट्य है? लोकनाट्य यानी लोक नृत्य। रामलीला उत्तर नहीं है, पूछ रहा, सॉरी नहीं है। रामलीला है उत्तर प्रदेश का, रासलीला है उत्तर प्रदेश का, नौटंकी भी उत्तर प्रदेश में होती है। बागुरुम्बा, बागुरुम्बा नहीं है, बागुरुम्बा उसी राज्य का लोक नृत्य है जिस राज्य का बिहू है, ठीक है, बिहू यानी ये असम का है, तो डी है इसका आंसर, नहीं है अपना बताना है। तो उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नाट्य नृत्य हैं रामलीला, रासलीला और नौटंकी। असम के लोक नृत्यों में बिहू और बागुरुम्बा प्रमुख है। ये जो बागुरुम्बा लोक नाट्य है ये बोडो जनजाति के द्वारा किया जाता है, याद रखिएगा इसको। तो ये फिफ्टी प्रश्न बड़े इंपॉर्टेंट थे UP Special के, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। पहले भी हमने जो स्टार्टिंग के जितने भी टेस्ट हो गए हैं 406, 407, इन सब में जो है पूरा UP Special कवर करा रखा है, उन टेस्ट को अच्छे से देख लीजिएगा। धन्यवाद।